हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी लोग। आज मैं आपके सामने CSIR NET exam के लिए जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए कुछ टिप्स देना चाहता हूँ। आप इसे टिप्स कह सकते हैं या फिर आपने अगर ये मिस्टेक्स करी है तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। देखिए, कुछ मैंने पांच पॉइंट्स निकाले हैं जो कि हर कोई स्टूडेंट करता है जनरली, ठीक है, जब भी प्रिपेयर करता है और उसको समझने में एक दो अटेम्प्ट चले भी जाते हैं और उसमें कोई गलत बात भी नहीं है। लेकिन अगर आपको कहीं से गाइडेंस मिल रहा है कि आप ये चीज़ें अवॉइड करो पहले से ही, तो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा, आप पहले अटेम्प्ट में क्वालिफाई कर सकते हैं। तो कुछ पांच पॉइंट्स हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है कि नंबर ऑफ सोर्सेस, आप कहाँ कहाँ से पढ़ रहे हो। देखिए, जब भी हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास कोई चीज़ होती है और अब हम लोग कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं और हमारे पास कई सारे पचास ऑप्शंस है, तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब मैं कौन सी इसमें से ले लूँ, कौन सी बेस्ट है। ये हमें हमारे मन में हमेशा सवाल होता है। वही अगर मेरे पास ऐसा हो कि अब मेरे पास सिर्फ दो ही ऑप्शंस है कि मुझे या तो ये चूज़ करना है या तो वो चूज़ करना है, अब मैं जो भी चूज़ करूँगा उसमें खुश रहूँगा। तो इससे रिलेटेड कुछ CSIR NET का नेट का हमारे एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी है। आप देखते हैं कि YouTube के ऊपर आपको कई सारे इंस्टीट्यूशंस है, कोचिंग्स है, या फिर आ, आपके पास कई सारे बुक्स भी हैं या कई सारे लोग बताने वाले भी हैं। तो आप कंफ्यूज मत हो जाना कि आपको लग सकता है कि यार यहाँ से अच्छा है, यार यहाँ से ये बेस्ट है, ये बेस्ट है, तो ऐसा नहीं करना है। अपने सोर्सेस को लिमिटेड रखिए। अगर आपको लगता है कि ये बुक मुझे फॉलो करना है तो उसी बुक को फॉलो कीजिए, ये कोचिंग को मुझे फॉलो करना है तो उसी कोचिंग के ऊपर फॉलो कीजिए और फिर उसी को फॉलो करते रहिए एंड तक। तो ये पहला चीज़ आपको करना है कि अपने सोर्सेस को लिमिटेड रखिए। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है दोस्तों कि अब जो भी आप पढ़ रहे हो, तो ये बात तो नहीं है कि आप जो भी पढ़ रहे हो वो सारी की सारी चीज़ें आपको एज इट इज़ ध्यान में रख जाए रखी जाएगी एट द एंड तक, एग्जाम होने तक। तो दूसरी मिस्टेक स्टूडेंट्स ये करते हैं कि जो भी आप सीख रहे हो, आपको लग रहा है ना कि ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और इसे मुझे ध्यान में रखना चाहिए, तो उसे आप नोट कर सकते हैं। और नोट्स का बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। जब भी आप टॉपिक को रिवाइज करना चाहोगे तो उस टाइम आप सिंपली उन पॉइंट्स को देखकर आपका काम हो जाएगा। तो शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है। कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उसमें जैसे ही आपको लगे कि ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है तो उस पॉइंट को ज़रूर नोट कीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। हर कॉन्सेप्ट, जैसे कि मान लो कि मुझे एक कॉन्सेप्ट ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन का टफ लग रहा है या फिर मुझे लग रहा है कि ये ध्यान से चला जा सकता है, तो मुझे उसको नोट करना है, ये फॉर्मूला नोट करना है, एक थ्योरम नोट करना है। तो बस जब भी रिवीजन की बारी आएगी तो बस उसी को देखना, वहाँ से आपका काम हो जाएगा। तो शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है और कई सारे लोग बनाते भी नहीं हैं, ये उनकी दूसरी मिस्टेक है। तीसरी मिस्टेक की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ये है कि PYQs। अब देखिए कई सारे जगह से आपको असाइनमेंट के क्वेश्चंस मिल जाते हैं, आप इंटरनेट के ऊपर जाओ तो वहाँ से आपको कई सारे मिल जाते हैं, कई सारे क्वेश्चंस आप सॉल्व करते हो, लेकिन उसी गड़बड़ में आप कहीं पर ये ये तो नहीं भूल रहे हो ना कि आप PYQs को देखना भूल गए या फिर एग्जाम नज़दीक आ रहा है और PYQ सॉल्व करने ही रह गए। तो ये ज़रूरी बात है कि आपने जितने ज़्यादा PYQs हो सके सारे के सारे देखने हैं, क्योंकि एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को तो उसका पैटर्न समझना बहुत ज़रूरी है। अब हर कोई एग्ज़ाम, जैसे मैं CSIR NET की बात करूँ, IIT JAM की बात करूँ, गेट की बात करूँ, ये जो भी अलग-अलग एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराते हैं, हर किसी का एग्ज़ाम के क्वेश्चंस बनाने का पैटर्न अलग-अलग है। आप देख सकते हैं कि गेट का एग्ज़ाम का पैटर्न कुछ अलग है, वहाँ पर कुछ पर्टिकुलर टाइप के ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैम के भी कुछ पर्टिकुलर टाइप्स के क्वेश्चन होते हैं और CSIR NET के भी। तो अगर आप CSIR NET qualify करना चाहते हो तो आपको समझना है कि इस एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो और इसको समझने के लिए सबसे बेस्ट तरीका ये होता है कि आप PYQs को जितने ज़्यादा एनालाइज कर सकते हो करो, देखिए, और आपको जब एनालाइज करोगे तो आपको समझ में आएगा कि यार इसी प्रकार के सवाल आ रहे हैं। जैसे कि आप सिंपली रियल एनालिसिस का कोई एक टॉपिक उठाकर देख लीजिए, काउंटेबिलिटी, तो वहां पर आप जब समझोगे तो आपको समझ में आएगा ये टॉपिक तो रिपीट हो रहा है बार बार, बस यहाँ पर सेट्स अलग अलग दे रहे हैं और उसके बारे में पूछ रहे हैं। तो यही करना है कि आपको सारे के सारे PYQs को एनालाइज करना है, सॉल्व तो करना ही करना है और एनालाइज करो कि इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है और कुछ लोग ये करते नहीं हैं। और एग्जाम में देखिए कि एट द एंड जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो उन्हीं को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके ही आते हैं, ऐसा नहीं कि एकदम अलग कोई क्वेश्चन आ गया। हाँ, ऐसा हो सकता है कि एक आध क्वेश्चन अलग हो सकता है, लेकिन क्वालिफाई करने जितने क्वेश्चंस तो आपके पास जितना नॉलेज होता है उतना सफिशिएंट होता है क्वालिफाई करने के लिए। ये बात ध्यान में रखिए और वो उसी को फॉलो करते हुए आपको आ, आ, आगे चला कर ले ले जाएंगे कि इस प्रकार के क्वेश्चंस, उसी का थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन होगा, उस क्वेश्चन को अगर आप लगाओगे तो हो जाएगा। तो PYQs को एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। ये तीसरी मिस्टेक कुछ लोग करते हैं कि वो नहीं एनालाइज करते या PYQs को सॉल्व नहीं करते हैं, ये आपको नहीं करना है।
चौथी बात, जब भी आपके एग्जाम की प्रिपरेशन हो जाएगी ऐसा आपको लग रहा है तो आपको टेस्ट सीरीज ज़रूर परचेस करना चाहिए। आप, अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप सिंपली IFAS की ही टेस्ट सीरीज़ परचेस करें या फिर आप किसी दूसरे इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज़ परचेस करें, आप कहीं से भी परचेस करो, लेकिन करो। आप चाहे तो क्या कर सकते हैं कि दो चार फ्रेंड्स मिलाकर टेस्ट सीरीज़ परचेस कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये है दोस्तों कि आपको समझ में आ जाता है कि अब टेस्ट सीरीज़ में आपको फुल मॉक टेस्ट की बात कर रहा हूँ मैं, कि अब मेरे पास जो भी एग्जाम का पैटर्न के क्वेश्चन है उसी प्रकार के रहेंगे। दूसरी बात, आपको तीन घंटे में ही उसे पेपर को सॉल्व करना है, तो आपको टाइम मैनेजमेंट का भी आइडिया वहाँ से लग जाता है। तो ये बहुत ज़रूरी बात है कि आप टेस्ट सीरीज परचेस करो और उसको सॉल्व करो, वहाँ से एक आपको पता चल जाएगा कि यार इस प्रकार के भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, इस प्रकार के भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। अगर आपको लगा कोई बहुत डिफिकल्ट है तो उसको छोड़ दो ना, क्या दिक्कत है, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं हमें सॉल्व करने के लिए। तो टेस्ट सीरीज परचेस करना ज़रूरी है और उसको सॉल्व करना भी ज़रूरी है। फिर एनालाइज करना कि कौन से क्वेश्चन, कौन से सेक्शंस को मेरा कितना टाइम जा रहा है, मुझे कितना देना चाहिए। टेस्ट सीरीज जितनी जल्दी परचेस कर सकते हो जल्दी करिए, उसका फ़ायदा ही होगा आपको, क्योंकि एग्जाम तक आप एनालाइज कर पाओगे और फिर उसको मॉडिफाई करके आप एग्जाम में जाकर बैठ सकते हैं। ये हो गई चौथी चौथी बात या फिर चौथी मिस्टेक जो स्टूडेंट्स करते हैं। और लास्ट मिस्टेक ये है कि देखिए, अगर किसी भी चीज़ में सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो हमें कंसिस्टेंट होना बहुत ज़रूरी है। तो आप जितना ज़्यादा हो सकते हैं कंसिस्टेंट होने का प्रयास करो। मैं नहीं कह, कह रहा कि आप हंड्रेड परसेंट हो ही जाओगे, वो मेरे बारे में भी ट्रू है कि मैं भी कंसिस्टेंट नहीं हो पाता किसी चीज़, कई सारी चीज़ें हैं। तो कंसिस्टेंट हो जाओ जितना हो सकते हो, क्योंकि एक घंटा भी अगर एक दो घंटे जितना भी आपको टाइम चाहिए उतना आप दे सकते हैं कि इतना टाइम मुझे बस C S I NET exam के लिए देना है, तो उतना दे दीजिए, ठीक है। अगर इतनी सारी चीज़ें अगर आप करते हो तो आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई ज़रूर हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। बस उसमें आपके थोड़े बहुत एफर्ट्स की और ज़रूरत होगी अगर आपको लगता है तो, तो ज़रूर करिए। इन सारी चीज़ों के जो भी मिस्टेक्स है वो आप अवॉइड करने की कोशिश करिए। ये भी देख सकते हैं कि पिछली बार जो अगर किसी ने पहले अटेम्प्ट दिया है तो उस अटेम्प्ट में आपके क्या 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 गलती हुई थी, या कि मेरा टाइम मैनेजमेंट सही नहीं हुआ था, मैंने ए पार्ट से इतने ही क्वेश्चंस किए थे, बी पार्ट से इतने ही किए थे, तो मुझे कहाँ पर फोकस करना है उसको भी एनालाइज कीजिए। या फिर मैं, मेरा कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है तो उसको डेवलप करने के लिए, उसको थोड़ा और ज़्यादा बढ़ाने के लिए आप टेस्ट सीरीज़ का ज़रूर फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मिस्टेक्स हैं जो कि हम सब लोग करते हैं, आप भी कर रहे होंगे, तो कोशिश करिएगा कि इसको हम लोग अवॉइड कर सकते हैं और एग्ज़ाम में हमारे पास अच्छे मार्क्स आ जाए, हम क्वालिफाई हो जाए, यही हमारा मोटो है। तो आ, सभी को all the best and happy learning.